नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। क्या आपको पता है Alwar में क्या हुआ है? नहीं पता? मैं आपको बताता हूं। Alwar Rajasthan में एक दिव्यांग मूक बधिर बच्ची के साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई। लेकिन इस खबर के बारे में शायद आपको पता नहीं होगा, इसमें गलती आपकी नहीं है, क्योंकि मीडिया वाले इस खबर को कवर ही नहीं कर रहे हैं। उनका सारा ध्यान इलेक्शंस के ऊपर है, चुनाव आने वाले हैं मार्च में, तो सारा फोकस उसके ऊपर है। और यूट्यूबर्स इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाते क्योंकि ऐसी वीडियो को रोक दिया जाता है, ऐसी वीडियो के ऊपर रीच नहीं आती। लेकिन इस चैनल के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिर हुआ क्या है। 11 जनवरी को तिजारा फाटक पुलिया, अकबरपुर, Alwar, Rajasthan में एक दिव्यांग बच्ची, एक मूक बधिर बच्ची जो बोल और सुन नहीं सकती, जो मेंटली वीक है, उस बच्ची की बॉडी मिलती है लहू लुहान अवस्था में रात के करीब 8 बजे। और उस बच्ची के साथ जो हुआ वो सुनने के बाद आपकी रूह कांप उठेगी। उस बच्ची के प्राइवेट पार्ट्स पर किसी नुकीली चीज से वार किया गया और इतना ज्यादा गहरा वार किया गया, इतनी बार वार किया गया कि उसके अंग भंग हो गए, पूरा प्राइवेट पार्ट कट गया। उसके बाद उस लड़की की बॉडी को पुलिया पर फेंक दिया गया। ठंड में लहू लुहान अवस्था में वो वहीं पे पड़ी रही। फिर कुछ लोगों ने देखा, उस लड़की को अस्पताल लेके गए, जहां से उस लड़की को जयपुर के एक प्राइवेट अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया। 7 डॉक्टर्स की टीम ने सर्जरी करी। उसके बाद अब उस लड़की की हालात स्टेबल हैं, लेकिन वो लड़की इतनी सहमी हुई है कि वो किसी से नज़र नहीं मिला पा रही है, किसी को कुछ बयां नहीं कर पा रही है, क्योंकि वो ट्रॉमा जो हुआ उसके साथ वो जघन्य था। अभी तक की सारी घटना को देखने के बाद ये बताया जा रहा है कि उस लड़की के साथ दुष्कर्म हुआ है। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि घटना 11 जनवरी की है, आज 19 जनवरी है, 8 दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक वो अपराधी, वो हैवान गिरफ्तार नहीं हुए हैं। पिछले 8 दिन से वो हैवान फरार हैं और अभी तक पुलिस प्रशासन, सरकार उन हैवानों को अरेस्ट नहीं कर पाई है। इससे भी ज़्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि लड़की 11 जनवरी को 1 बजे लापता हो जाती है। लड़की के माँ-बाप 4 बजे के करीब अकबरपुर पुलिस स्टेशन जाते हैं मिसिंग रिपोर्ट लिखाने के लिए, और पुलिस वाले उनको ये बोलते हैं कि आप जाइए मालाखेड़ा पुलिस स्टेशन, वहां पे रिपोर्ट करवाइए। वो होता है ना इनका कि क्यों केस को लेना, फालतू की चिक-चिक, फालतू की टेंशन, इसलिए किसी और को बोल देते रेफर करने को। तो उन्होंने बोला कि आप मालाखेड़ा पुलिस स्टेशन जाओ रिपोर्ट लिखवाने के लिए।
उन्होंने रिपोर्ट नहीं लिखी। इसके बाद साढ़े सात बजे की एक फुटेज सामने आती है जिसमें वो लड़की पुलिया में चल रही होती है और आठ बजे उस लड़की की बॉडी मिलती है उस लहू लहान अवस्था में। देखिए किस तरीके से पुलिस प्रशासन ने लापरवाही बरती है, वो भी तब जब कोविड प्रोटोकॉल चल रहा है, हर जगह नाकाबंदी हो रखी है और लड़की की बॉडी उसके घर से 25 किलोमीटर दूर जाके मिलती है। और इस 25 किलोमीटर के दायरे में करीब 5 पुलिस स्टेशन पड़ते हैं, जिसमें सरदार थाना, अरावली विहार, एनईबी कोतवाली, शिवाजी पार्क थाना और अकबरपुर पुलिस स्टेशन पड़ता है। इस पांचों पुलिस स्टेशन के दायरे में वो गाड़ी घूमी, लेकिन किसी ने भी ध्यान नहीं दिया और अब तक वो आरोपी लापता है, फरार है। पुलिस उनको ढूंढ ही नहीं पा रही है। और अब जो पुलिस का बयान सामने आया है वो तो और भी ज्यादा हैरान करने वाला है। पुलिस ने यह बताया है कि दुष्कर्म हुआ ही नहीं है, सिर्फ प्राइवेट पार्ट्स को जख्मी किया गया है नुकीली चीज से, लेकिन दुष्कर्म नहीं हुआ है क्योंकि स्पर्म नहीं पाया गया है। तो उनका यह लॉजिक है। वो कहते हैं ना कि केस को रफा दफा करने के लिए केस को मोड़ दो, उसमें से कुछ कमियां निकाल दो। वही फिलहाल पुलिस प्रशासन और सरकार करने में लगी है। आरोपियों को ढूंढने के बजाय वो ये कह रही है कि दुष्कर्म नहीं हुआ है, लड़की अब स्टेबल है, लेकिन आरोपी फरार है। और अब जब दबाव बना सरकार के ऊपर तो उन्होंने फटाफट एसआईटी की जांच बिठा दी है। और अब जब पुलिस कुछ कर नहीं पा रही है, हैवानों का पता नहीं लगा पा रही है, उन्हें कोई सुराग ही नहीं मिल रहा। 300 सीसीटीवी फुटेज देखने के बाद, डॉग स्क्वाड को हर जगह भेजने के बाद अब तक पुलिस खाली हाथ है। और अब राजस्थान सरकार ने बोला है कि हम इस केस को सीबीआई को देंगे। और सीबीआई तो वैसे भी आपको पता ही है, सीबीआई ने कितने केस सॉल्व करे हैं। सुशांत सिंह राजपूत के सीबीआई के पास है, वो सॉल्व नहीं हुआ अभी तक। इसके पहले भी सीबीआई के पास बहुत केस गए, लेकिन अभी तक कुछ उसका जो होता है ना सक्सेस रेट, वो बहुत कम है। जो केस सॉल्व करने का रेट है वो बहुत कम रहा है। तो अब सीबीआई को इस केस को भेजने की बात उठी है क्योंकि पुलिस प्रशासन नाकाम रहा है आरोपियों को पकड़ने में। एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान इस देश का नंबर वन स्टेट है जहां सबसे ज्यादा दुष्कर्म की रिपोर्ट्स हुई है। 2018 में प्रतिदिन 15 केस रजिस्टर हुए, 2019 में प्रतिदिन 16 केस रजिस्टर हुए। यानी कि जो केस की संख्या है, जो केस रजिस्टर हो रहे हैं, वो बढ़ते जा रहे हैं। और ये किसी भी स्टेट के लिए अच्छी खबर नहीं है कि उनके स्टेट में दुष्कर्म के केस बढ़ रहे हैं, लड़कियां सेफ नहीं है। और यहां तो एक मूक बधिर बच्चे के साथ जो मेंटली वीक है उसके साथ दुष्कर्म हुआ है, छन्न भिन्न कर दिया गया है उनके अंगों को, लहू लुहान पड़ी थी वो इस ठंड में।
कोई नहीं गया देखने के लिए, पुलिस पता नहीं कहां थी। वो तो जब स्थानीय लोगों ने उसको भर्ती किया सरकारी अस्पताल में, तब जाके ये बात सामने आई। और अब पुलिस ये बोल रही है दुष्कर्म तो हुआ ही नहीं है। तो आप देख रहे हो ना कि क्या होता है, किस तरीके से चीजें चलती हैं यहां पर। और एक नेता है, मुझे उनका नाम याद नहीं आ रहा, प्रियंका गांधी जी हाँ, उनका क्या नारा था? लड़की हूं लड़ सकती हूं। लेकिन वो जब ये पूरा मामला हुआ तब वो रणथंभौर में थी, अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही थी। राजस्थान में ही थी वो, रणथंभौर में अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही थी। एक बार भी उनका दिल ये नहीं करा कि जाकर लड़की के परिवार से मिलते हैं, जी नहीं, बर्थडे सेलिब्रेट करना है। लेकिन जब हाथरस की घटना हुई थी तब सबसे पहले ये मैडम ही गई थी। मतलब हाथरस की बेटी अलग है और Alwar की बेटी अलग है। जब हाथरस की बेटी के साथ कुछ होगा तो हम जाएंगे, किसी भी हालत में जाएंगे। लेकिन जब Alwar की बेटी के साथ होगा तो हम नहीं जाएंगे, हम बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। बेटी और बेटी में फर्क बनाया है तुमने। लड़की हूं लड़ सकती का नारा लगाया तुमने, पर बेटी और बेटी में फर्क बनाया तुमने। जब हाथरस की घटना हुई थी तब भी मैंने वीडियो बनाया था, जब Alwar में घटना हुई है तब भी मैंने वीडियो बनाया है, क्योंकि हम बेटी और बेटी में फर्क नहीं करेंगे। क्योंकि वहां पे चुनाव का मुद्दा था, इसलिए इतना बड़ा हाइप मिला उस केस को, सब लोग सड़कों पे आ गए। लेकिन अब जब Alwar की बेटी के साथ ऐसा हुआ है तो कोई कहीं नहीं है, कोई नेता नहीं आ रहा आगे, सब चुप बैठे हैं, सरकार कुछ बोल नहीं रही है, कोई नेता नहीं जा रहा खबर पूछने के लिए कि क्या हुआ है, कोई कुछ नहीं हो रहा है। क्यों होगा? सारा खेल चुनाव का होता है, सारा खेल इलेक्शन का होता है, वोट का होता है, लेकिन हम नहीं करते अंतर। आप इस वीडियो को लाइक करो या ना करो, कमेंट करो या ना करो, लेकिन इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ये मेरा आपसे अनुरोध है। कोई नहीं दिखा रहा इस खबर को, कोई इस मुद्दे के ऊपर बोलने को राजी नहीं है, सब शांत बैठे हैं। लेकिन जब मुझे ये माध्यम मिला है, ये चैनल मिला है, आप जुड़े हो मेरे साथ, तो मेरा ये फर्ज बनता है कि आप तक बात पहुंचाऊं, आपको पता लगे कि क्या हुआ इस बेटी के साथ, उस बच्ची के साथ, 16 साल की मूक बधिर बच्ची के साथ, उसका परिवार, क्योंकि वो गरीब घर से आती है, उसके माँ बाप मजदूरी करते हैं, वो गरीब हैं, बोल सुन नहीं सकती, ट्रॉमा में है इस वक्त, वो किसी को फेस नहीं कर पा रही। सात डॉक्टर्स की टीम ने सर्जरी करी उसकी, तब जाके वो स्टेबल हुई है, ठीक नहीं हुई है, सिर्फ स्टेबल हुई है।
आप लोगों के ऊपर है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर करना, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, एटलीस्ट लोगों को पता लगे कि क्या हुआ है Alwar में। उस बच्ची को इंसाफ दिलाना बहुत ज़रूरी है। वो आरोपी फरार हैं पिछले आठ दिनों से। आप लोग अगर बनाओगे प्रेशर तो बात ऊपर तक जाएगी, पता लगेगा लोगों को, लोग इकट्ठा होंगे और इस केस को एक स्ट्रेंथ मिलेगी। तो आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो को शेयर करना ताकि इस बच्ची को इंसाफ मिल सके और वो हैवान पकड़े जाए और उनको सज़ा हो फांसी की। जो भी मुझे खबर मिलेगी इस घटना से जुड़ी वो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।